किशनगढ़ बहुत ही खुशहाल गांव था, जहां के लोगों को पान खाने का बड़ा शौक था। वहां के लोग अक्सर ही पान खाया करते थे।
अरे भाई, मेरे लिए मीठा सुपारी वाला पान लगाना, और हाँ, उसमें तंबाकू बिल्कुल मत डालना। अभी लगाता हूँ भाई साहब। और एक काम करो, एक चॉकलेट वाला पान भी मेरे बेटे के लिए पैक कर दो, उसे भी तुम्हारा पान बहुत पसंद है।
पान वाला अब लल्लन के बेटे के लिए भी पान पैक करके दे देता है। उसके पान की दुकान बहुत अच्छी चलती थी और ज्यादातर लोग उसी से पान खाने आया करते थे। उसने अपने घर के आंगन में ही पान की खेती की हुई थी। अरे, कहानी में हम पान वाले का नाम तो बताना भूल ही गए। वैसे दोस्तों, पान वाले का नाम राजू था, पर पूरा गांव उसे पान वाला ही बोला करता था।
अरे शीला, जल्दी से मेरा खाना लगा दो, आज तो मैं बहुत थक गया हूँ, बहुत काम था आज दुकान पर।
अभी लगाती हूँ जी, पहले आप हाथ मुंह धो लो। वैसे भी पान पर चूना लगा लगा कर आपके हाथ कट गए हैं, देखो तो कितने घाव हो गए हैं।
अब कोई भी रोजगार करो, शरीर को तो थोड़ा बहुत नुकसान होता ही होता है। कोई बात नहीं, ये मेरी मेहनत के घाव हैं, जितने गहरे हो उतना अच्छा।
ऐसे ही दिन गुजरते हैं और शीला एक प्यारी सी बेटी को जन्म देती है, जिसका नाम पिंकी होता है। पान वाला और शीला पिंकी का बहुत ख्याल रखते हैं। समय गुजरता है और अब पिंकी बड़ी हो जाती है, लेकिन अब लोगों में पान खाने का चलन थोड़ा कम हो गया था, जिस वजह से उसकी कमाई भी अब कम हुआ करती थी। एक दिन पान वाला दुकान बंद करके घर आता है। लगता है जी आज भी आपकी ज्यादा कमाई नहीं हुई, आपका उतरा हुआ चेहरा बता रहा है।
क्या करूं, कोई भी मेरी दुकान पर आजकल पान खाने नहीं आता है। वैसे भी आजकल गांव के हर नुक्कड़ पर पान की दुकान खुल गई है, तो कोई दूर चलकर मेरी दुकान पर पान खाने क्यों ही आएगा।
कोई बात नहीं जी, जैसे कई तरह के मौसम होते हैं, ऐसे कई तरह के दिन भी होते हैं। जब मौसम बदलते हैं तो हमारे दिन भी बदलेंगे।
हाँ, बस इसी उम्मीद पर जिंदा हूँ कि पिंकी की शादी के लिए अच्छे खासे पैसे जुटा लूँ। हम दोनों तो अपना गुजारा कैसे भी कर लेंगे।
लेकिन कुछ दिनों के बाद में उसकी तबीयत ज्यादा खराब होने लगती है और मजबूरी के चलते शीला भी उसकी पान की दुकान के बगल में ही अपनी एक पराठे की दुकान खोल लेती है, जहां पर वो आलू के, प्याज के, गोभी के, पनीर के और कई तरह के पराठे बेचा करती। अब दोनों पति पत्नी अपनी दुकान चलाया करते और पिंकी घर संभाला करती। आ गए माँ पापा आप दोनों, मैंने आप दोनों के लिए पुलाव बनाए हैं, आपको खाने के बाद बहुत पसंद आएंगे। मेरी प्यारी बेटी, कितनी छोटी उम्र में तुझ पर कितनी जिम्मेदारी आ गई है, मुझे बहुत बुरा लगता है। क्यों बुरा लगता है माँ, ये सब आप मेरे लिए ही तो कर रहे हो। चलो अब आप दोनों थोड़ा सा सुस्ता लो, फिर हम सब साथ बैठकर खाना खाएंगे।
दोनों हाथ मुंह धोकर फ्रेश हो जाते हैं, जिसके बाद में तीनों साथ में बैठकर खाना खाते हैं। एक दिन उनके घर जमींदार अपने कुछ आदमियों के साथ आता है।
अरे ओ पान वाले, जब तेरी पिंकी का जन्म हुआ था तो उसके इलाज के लिए तूने मुझसे कुछ पैसे उधार लिए थे। पर साहब वो पैसे तो मैंने सारे सूद समेत लौटा दिए थे। मैंने वो सारे पैसे आपके मुंशी जी को दे दिए थे। लेकिन वो मुंशी तो सारे पैसे लेकर शहर भाग गया, मेरे हाथ तो कुछ नहीं आया ना।
कैसी बातें कर रहे हैं आप जमींदार साहब, हमने तो पैसे दे दिए, अब मुंशी भाग गया तो इसमें हमारी क्या गलती? जमींदार उनकी एक भी नहीं सुनता और उन्हें डराने धमकाने लगता है और साथ ही उन्हें ये भी बोलता है कि भले तुम ब्याज मत देना, लेकिन मैं एक लाख रुपए लेकर रहूंगा।
कैसी बातें करते हैं आप, मैं एक लाख रुपए कहाँ से लाऊंगा? अगर नहीं लेकर आ सकता तो अपनी दुकान मुझे दे दे, वरना जब जब तू वहां बैठेगा तब तब मैं तेरी एक एक हड्डी तोड़कर जाऊंगा।
जमींदार ये बोलकर अपने आदमियों के साथ उसे धमका कर चला जाता है। अब शीला और उसका पति बहुत दुखी हो जाते हैं और उन पर गमों का पहाड़ ही टूट पड़ता है। जी, आप ही तो मेरा घर संसार है, आपको कुछ हो गया तो मैं भी नहीं जी पाऊंगी। आप उस दुकान को खाली कर दीजिए और आपकी पान की दुकान उस जमींदार के मुंह पर दे मारिए, हमें वो दुकान नहीं चाहिए।
यही करना होगा शीला, वैसे भी तुम्हारे पराठे की दुकान मेरी पान की दुकान से अच्छी चलती है, तो अच्छा यही है कि मैं अपना काम बंद कर दूं।
इसके बाद में अगले दिन पान वाला अपनी दुकान को खाली करता है और जमींदार को वो दुकान सौंप देता है। अब शीला की ही दुकान पर पान का भी सामान रखा था और पराठे भी बिका करते थे।
अरे वाह, एक ही दुकान पर पान का सामान भी है और पराठे का भी। जरा मेरे घर के लिए चार आलू के पराठे पैक कर दो, और जब तुम पराठे बना ही रही हो तब मेरे लिए एक मीठा पान भी लगा दो। जी साहब, अभी लगाते हैं।
तब तक मैं आपके लिए पराठे बना देती हूँ भाई साहब। ऐसे ही अब दोनों पति पत्नी उस छोटी सी दुकान में अपना गुजारा कर रहे थे और पिंकी घर संभाल रही थी। एक दिन जब पिंकी घर पर अकेली होती है तो वो पान के पौधे को पानी देने के लिए जाती है। तब पिंकी वहां देखती है कि एक चिड़िया घायल है और तड़प रही है। अरे ये क्या, ये चिड़िया तो घायल है और तड़प रही है, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए, लेकिन मैं क्या करूं? पिंकी एक छोटी सी कटोरी में चिड़िया के लिए पानी लेकर आती है और मलहम बनाकर चिड़िया के घाव पर लगा देती है। जैसे ही घाव पर मलहम लगाती है तभी एक रोशनी होती है और पिंकी बोलती है, अब तुम बिल्कुल ठीक हो चिड़िया।
मैं एक जादुई चिड़िया हूँ और आसमान में उड़ते हुए एक शिकारी ने मुझे घायल कर दिया और मैं यहाँ पर आ गिरी।
अब तुम बिल्कुल ठीक हो, मैंने घाव पर मलहम लगा दिया है।
शुक्रिया, तुमने मेरी मदद की, तुम बहुत अच्छी लड़की हो। तो बताओ तुम्हें क्या चाहिए? तुम जो मांगोगी मैं तुम्हें वो दूंगी।
मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं बस यही चाहती हूँ कि मेरे माँ पापा का काम अच्छा चले, क्योंकि उन्होंने सदा मेहनत की है और अगर उनका काम अच्छा चलेगा तो वो मुझे भी समय दे पाएंगे।
जैसा तुम चाहती हो प्यारी लड़की, वैसा ही होगा। और अब तुम्हारे दुख के दिन दूर हो जाएंगे और तुम्हारे जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी।
चिड़िया इतना बोलकर रोशनी के साथ वहां से गायब हो जाती है। तब तक पिंकी के मम्मी पापा भी वहां आ जाते हैं। जब उन्हें इन सब बात का पता चलता है तो वो भी बहुत हैरान होते हैं। तभी उनकी नजर उन पान के पौधों पर जाती है जहां पर वो चिड़िया घायल थी। वो पौधे अब बहुत बड़े हो गए थे और चमचमा भी रहे थे।
अरे वो देखो, पान के पौधे कितने बड़े हो गए हैं।
अजी, पर हम इनका करेंगे क्या, ये तो बहुत बड़े हो गए हैं। पति पत्नी कुछ सोचते हैं, जिसके बाद विचार करने के बाद वो उन पान के जादुई पत्तों को पराठों के नीचे रखकर परोसने का प्लान बनाते हैं। आ जाओ आ जाओ, पराठे खाओ, गर्मा गर्म जादुई पान के पराठे। उसकी दुकान पर कुछ ग्राहक आते हैं और जो भी जादुई पान के पराठे खाता तो वो उनकी तारीफ किए बिना नहीं रह पाता। पान के पत्ते के ऊपर paratha रखकर बेचने से पराठे का स्वाद भी दुगना हो गया था। वो जितने भी पौधे तोड़ते उतने ही पान के पौधे और उगाते। वो दोनों अब थोड़ी मेहनत करते हैं और दिन रात की मेहनत के बाद कुछ ही महीनों में जमींदार से अपनी पान की दुकान को वापस ले लेते हैं और वापस से दो दुकानें चलाने लगते हैं। ये सब देखकर जमींदार जल भुनकर राख हो जाता है और खुद से कहता है।
उस गरीब पानवाड़ी के पास इतना पैसा कैसे आ गया? जरूर कोई तो बात है जो मेरी पकड़ में नहीं आ रही है। हमारे गांव में कहीं भी इतने बड़े पान के पत्ते नहीं आते, तो उसके पास इतने बड़े पान के पत्ते कैसे आए? मैं उनके पान के पौधों पे आग लगा दूंगा।
रात के समय जैसे ही शीला और राजू के घर की तरफ चुपके से जाता है और मिट्टी का तेल छिड़क कर उनके पान के पौधों में आग लगाने लगता है तो वो आग उसकी लुंगी में लग जाती है।
बचाओ बचाओ, अरे मुझे कोई बचाओ!
जमींदार के चीखने चिल्लाने की आवाज को सुनकर अब राजू, शीला और पिंकी बाहर आते हैं और जमींदार की आग बुझाने में मदद करते हैं। तब तक बाकी का गांव भी वहां पर आ गया था। जिसके बाद में अगले दिन जमींदार को सरपंच के पास ले जाया जाता है और जमींदार सरपंच के आगे अपने सारे गुनाह कबूल करता है।
दरअसल मेरा मुंशी कहीं भागा नहीं था, उसके पास बहुत सारे गरीब लोगों का हिसाब था, तो मैंने उसे मरवा दिया ताकि मैं उसके भागने की झूठी खबर फैला दूं और उन सारे गरीबों को तंग करके उनसे दोबारा से पैसे वसूल सकूं। मुझे माफ कर दीजिए आप लोग।
जमींदार की बात को सुनकर अब पंचायत को गुस्सा आ जाता है और पंचायत ये फैसला सुनाती है कि जमींदार को सारे गरीबों के पैसे सूद समेत वापस करने होंगे और जमींदार भी इस बात के लिए हामी भरता है। तब जाकर उसकी जान बचती है।
देखा, जब आप लोग किसी के साथ बुरा करोगे तो आपके साथ भी बुरा होगा। आज के बाद में कभी भी किसी के साथ में बुरा मत करना और सबकी मदद करना, जैसे मैंने चिड़िया की मदद की। हो सकता है कि आपकी भी कोई मदद कर दे।